हेलो फ्रेंड्स, सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं सपना और अंशु की लेटेस्ट अपडेट। और अगर आपने ऑलरेडी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है तो मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूं। साथ ही आपने नोटिफिकेशन बेल को ना प्रेस हिट करना ना भूलें, ताकि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और comment सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूलें कि भाई आपको ये वीडियो कैसे लगा। सिर्फ comment करते वक्त एक बात का ध्यान रखिए कि भाई आपका comment यहाँ पर रिस्पेक्टफुल होना चाहिए। शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग अ टाइम। मैं जानता हूं कि भाई आपका टाइम कितना ज़्यादा प्रीशियस है, इस वजह से मैं इधर उधर की बातें ना करके सिर्फ यहाँ पर पॉइंट पे आऊँगा। दोस्तों, यहाँ पर जो मिस्टर पड़ोसी कल ब्लॉग लेकर आए थे उससे रिलेटेड यहाँ पर मैं रिएक्शन दे रहा हूँ। कुछ ऐसे सवाल, उसके जवाब मैंने पहले ही कहा था कि भाई यहाँ पर मैं पार्ट्स में इन सारे क्वेश्चंस को डिवाइड करूँगा और बाइफोकेट करने के बाद इसके आंसर्स दूंगा। तो यहाँ पे दो वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ इस पर। अब बहुत सारे अभी भी क्वेश्चंस हैं जिन पे अब तक रिएक्ट करना बाकी है, तो यहाँ पे आप स्लोली एंड स्टेडिली इन सारी चीज़ों पर मैं रिएक्ट करूँगा। चलिए शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों मैंने एक यहाँ पर सवाल लिया था जो मिस्टर पड़ोसी ने कहा कि भाई राजवीर के एक्सीडेंट के बाद सपना कहीं ना कहीं बेहोश हो जाती थी और दिन में दो बार बेहोश होती थी। क्वेश्चन तो लिया था लेकिन इसके ऊपर मैंने यहाँ पर कोई जवाब, कोई टिप्पणी नहीं दी। तो अब मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, कोई भी लेडी, कोई भी विडो जिसके पति चले गए हैं, थोड़ा तो मेंटल शॉक लगेगा। साइकोलॉजी तो आपने भी पढ़ी होगी ऑब्वियसली, या जानते तो होंगे ऑब्वियसली, शॉक तो लगेगा उसे जाने के बाद। और हमने देखा भी काफ़ी ब्लॉग्स में सपना यहाँ पर वीक हुई थी। लेकिन अ, मिस्टर पड़ोसी का कहना है कि ये सिर्फ एक ड्रामा करती थी सपना। अब वो तो भाई मिस्टर पड़ोसी जाने, क्योंकि उनका आना जाना था इस घर में, ऐसा उन्होंने बताया और कुछ यहाँ पे तस्वीरें भी शेयर की हमारे साथ। सपना ड्रामा करती थी या सच में वो बीमार होती थी वो तो सपना को पता है या फिर मिस्टर पड़ोसी को पता है, लेकिन हम सिर्फ साइकोलॉजी बता सकते हैं क्योंकि ऑफ कैमरा मुझे कुछ नहीं पता, सिर्फ मैं ऑन कैमरा की बात करूंगा। सपना सूरज के जाने के बाद वीक होती थी, यहाँ पे काफ़ी बार उसे हॉस्पिटलाइज करवाया जाता था। फिर उसका कहना है कि भाई जब राजवीर से शादी हुई तभी वो कभी बेहोश नहीं हुई। तो मुझे ऐसा लगता है कि भाई इसमें भी साइकोलॉजी है। क्यों? क्योंकि जब इंसान मेंटली फिट और फाइन होगा तो फिर वो हॉस्पिटलाइज कम जाएगा, फिर या तो वो हॉस्पिटलाइज होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपकी जो अंदर फीलिंग है वो हैप्पी हैप्पी वाली फीलिंग है, क्योंकि उस टाइम पे आपको मेंटल ट्रॉमा लगा था और यहाँ पे अब राजवीर की शादी के बाद आपको किसी ने कंफर्टेबल फील करवाया, तो वो सॉरो और सैड फीलिंग से अब आपकी हैप्पी फीलिंग आ गई। और जब दिमाग और मन खुशी महसूस करता है तो मुझे ऐसा लगता है कि अब यहाँ पे बीमार कम पड़ता है। आप अपने ऊपर ही लेकर देख लो, अगर मैं गलत कह रहा हूँ तो आप अपने ऊपर लेकर देख लो, आपको पता चल जाएगा भी क्या सच है क्या झूठ है। मैं मिस्टर पड़ोसी को झूठ नहीं कह रहा हूँ, लेकिन सिर्फ यहाँ पे मैं साइकोलॉजी बता रहा हूँ। आप कितना सहमत है ये चीज़ आप मुझे comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। दूसरी चीज़, अब यहाँ पे इसे साइड में रखते हैं। मिस्टर पड़ोसी का कहना था कि भाई अंकल जी की नीयत बिल्कुल अच्छी है, चलो माना। अंकल हाथ सबके ऊपर फेरते हैं, माथा चूमते हैं सबका, ये बात भी आपकी मानी। अब एक वीडियो जो यहाँ पे वायरल हुआ है, एक क्लिप वायरल हुआ है, उसकी वजह से कहीं ना कहीं लोग अंकल जी के ऊपर संदेह कर रहे हैं। आपने देखा होगा जब सूरज यहाँ पर वीडियो बना रहा था उस समय जो एनिवर्सरी थी, सपना यहाँ पर आशीर्वाद ले रही थी, वहाँ पर राजवीर भी था। उस समय ऐसा दिख रहा था कि अंकल ने सपना को चीक्स पर किस किया। अब ये चीज़ देखने के बाद कुछ लोगों को बहुत ही ये चीज़ पैथेटिक लग रही, कुछ अटपटी लग रही है कि भाई ऐसे कैसे। लेकिन फिर कुछ लोगों ने ये भी कहा कि भाई ये करना जायज़ है क्योंकि हम लोग मॉडर्न वर्ल्ड में रहते हैं, ठीक है, यहाँ पे अब हमारा भारत का ट्रांसफॉर्मेशन हो चुका है, नीतू के पापा भी नीतू को किस करते हैं, ठीक है, आपकी बात मान ली। देखो मुझे ऐसा लगता है कि भाई सिटीज़ में और विलेज और रिमोट एरियाज में देखने का नज़रिया अलग-अलग होता है हर इंसान का। सिटीज़ में ये चीज़ को लोग वैलिड मानते हैं, जायज़ मानते हैं, ठीक है, लेकिन रिमोट और विलेज एरियाज में इसे यहाँ पे इनवैलिड माना जाता है और जायज़ नहीं माना जाता। क्यों? क्योंकि उनकी मेंटालिटी, थिंकिंग ऐसी है कि भाई कोई भी ससुर या कोई भी दादाजी क्यों ना हो, वो आशीर्वाद तो देता है, लेकिन लड़की को उस तरह से छूना और किस करना यहाँ पर जायज़ नहीं माना जाता। मुझे ऐसा लगता है, मैंने जितना यहाँ पे दुनिया देखी है मैं उस एक्सपीरियंस, उस तजुर्बे से बता रहा हूँ। आपको क्या लगता है इस चीज़ को भी आप comment बॉक्स में ज़रूर बताना। अगली चीज़, अब मिस्टर पड़ोसी का कहना है कि भाई अगर सपना को ये परिवार इतना ही गलत लगा तो फिर इस घर में यहाँ पे उसने दूसरी शादी क्यों की, उसने यहाँ पर दूसरी शादी क्यों की? और यहाँ पे उसका ये भी कहना है कि भाई जो राजवीर है उसको सपना ने अपने वश में कर लिया, उसने इतना वश में कर लिया कि भाई राजवीर कहने लगा कि मैं सपना से ही शादी करूंगा। अब इस पे एक चीज कहना चाहूंगा, ये भी साइकोलॉजी, कोई लड़की अगर चाहे कोई लड़के से शादी करना और तब तक वो पॉसिबल नहीं हो सकता है जब तक लड़का भी उतनी वैल्यू लड़की को ना देता हो। एक तरफा कोई चीज़ नहीं होती, बायस नहीं होता, ठीक है। अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हैं एक तरफा, तो यहाँ पर आप बात सुन लीजिए कि दोनों में अगर इक्वल बॉन्डिंग ना हो तो ये रिलेशन डेवलप और इस्टेब्लिश्ड होना यहाँ पे इम्पॉसिबल है, ठीक है। अगर आप ही सोचिए, अगर आपको कोई लड़का प्रपोज करता है लेकिन उसके लिए आप मानते ही नहीं हो, उसके लिए आप एग्री नहीं हो, राजी नहीं हो, तो क्या ये शादी हो पाएगी? कतई नहीं हो पाएगी। तो इसका मतलब ये है कि भाई अगर सपना ने चलो आगे से मैं कहता हूँ पहल भी की, तो अगर राजवीर कह देता कि भाई मैं तैयार नहीं हूँ तो ये शादी नहीं होती। तो अगर ऐसा हुआ है दोनों की रजामंदी से, तो फिर इसे क्यों इनवैलिड माना जा रहा है? मुझे ये बात कतई समझ भी नहीं आती। फिर इसका कहना है कि भाई ये लड़की जो सपना है दादाजी के पास गई, राजवीर के पास गई, ताकि मुझे सूरज के जुल्म से बचाई। सूरज मुझ पर मेंटल टॉर्चर करता है, मुझे फिजिकल टॉर्चर करता है, मुझे मेंटल ट्रॉमा दिया है, सबके पास गई। अब उसका कहना है कि जो लोग इस दुनिया में है ही नहीं तो उनसे कहाँ से पूछे हम लोग। उनका कहना है कि भाई अब यहाँ पे वो लोग तो सपना की तरह रिकॉर्डिंग नहीं करते थे ना, तो वो सबूत कहाँ से लाए। तो अब यहाँ पे इस चीज़ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि भाई चलो मान ली ये बात आपकी सही है कि जो लोग अब दुनिया से चले गए उनसे अब यहाँ पर पूछ ही नहीं पाएंगे, तो क्या आप कहना चाहते हो कि भाई सपना जो रिकॉर्डिंग करती थी वो इनवैलिड थी, उसे नहीं करना चाहिए था? दोस्तों ये बात आप comment सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना कि भाई सपना जो रिकॉर्डिंग करती थी वो सही थी या गलत थी। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले क्वेश्चंस के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे। Thank you.